अगर आपको लग रहा है कि 2020 में आई महाकांडों की गिनती खत्म हो गई है तो आप गलत है। जंगल में आग, coronavirus, earthquake, gas leakage और अम्फान तूफान के बाद एक नई मुसीबत आ गई है और वो है locust attack. और ये अटैक 26 साल बाद इनका सबसे बड़ा हमला है, जो कि हमारी foodsecurity को भारी नुकसान पहुंचा सकता है।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
तो हेलो Researchers, मैं हूं साहिल और आप देख रहे हैं lets research. आइए ये रिसर्च करते हैं कि क्या है ये दो ग्राम की मुसीबत और ये इतना खतरनाक क्यों है और इससे बचने के लिए क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं। ये डेजर्ट locust और कुछ नहीं बल्कि छोटे सींग वाले ग्रास हॉपर ही होते हैं, जिन्हें हम हिंदी में टिड्डा भी कहते हैं। ज्यादातर ये अकेले ही रहते हैं, लेकिन कुछ बिहेवियर चेंज आने से ये अपनी पॉपुलेशन तेजी से बढ़ाकर एक स्वॉर्म या ये कहें एक बहुत बड़े झुंड बना लेते हैं, जो कि 740 स्क्वायर किलोमीटर तक बड़ा हो सकता है और वो 150 किलोमीटर पर डे की रफ्तार से उड़ सकता है। इस पर भी हवा ने साथ दिया तो फिर क्या ही कहना। एक टिड्डा एक दिन में अपने वजन के बराबर का खाना खा जाता है और हवा में 5000 फीट की ऊंचाई तक उड़ सकता है। 4 करोड़ locust का एक स्वर्ण एक ही दिन में 35,000 लोगों के हिस्से का अनाज खा सकता है। लेकिन ये सिर्फ अनाज ही नहीं खाते, बल्कि अपने रास्ते में आने वाली पूरी हरियाली को खत्म कर देते हैं। जैसे किसी हरे भरे पेड़ पर इन टिड्डों ने हमला किया तो ये सिर्फ उसकी फल नहीं खाएंगे, बल्कि उसकी पत्तियां, टहनियां सब चट कर जाएंगे और बचेगा तो सिर्फ लकड़ी का ठूठ। इनका हमला किसी भी देश की foodsecurity को बुरी तरह से नुकसान पहुंचा सकता है और अभी इस मुसीबत को 60 देश झेल भी रहे हैं। इतना ही नहीं, ये वाटर सप्लाई और रेलवे लाइंस को भी इफेक्ट कर देते हैं। इसके अटैक के बाद रेलवे लाइन स्लिपरी हो जाती है, जिन्हें साफ करना पड़ता है। ये कुओं को भी क्लॉग करने के लिए काफी मशहूर है। एक सिंगल locust 500 अंडे तक दे सकता है, जो इनकी पॉपुलेशन को तेजी से बढ़ाता है। लेकिन ये भुक्खड़ टिड्डियां India तक पहुंची कैसे? दरअसल ये टिड्डियां सऊदी अरब के रेगिस्तान में पाई जाती हैं। जब 2018 में उत्तरी हिंद और अरब सागर में साइक्लोन्स आए, जिसकी वजह से सऊदी अरब के मौसम में भारी फेरबदल हुआ और वहां रेगिस्तानी इलाकों में पानी भर गया। इस मौसम में बदलाव के बाद वहां भयंकर locust swarm सामने आया, जो अरब से यमन और फिर ओमान पहुंच गया। वहां भी बारिश ने इनकी ब्रीडिंग तेज कर दी और अब हवा के रुख के चलते ये पाकिस्तान के रास्ते India तक पहुंच गए हैं। लेकिन इनसे बचने के लिए क्या-क्या उपाय किए जा रहे हैं? इनसे बचने के लिए राजस्थान में ड्रोन से पेस्टिसाइड्स का छिड़काव किया जा रहा है और फायर ब्रिगेड को भी locust attack के लिए रेडी किया जा रहा है। इसके साथ ही गाड़ियों पर डीजे, लाउडस्पीकर का भी यूज किया जा रहा है, जो तेज साउंड करे जिससे locust डर कर भाग जाए। हमें इनका खात्मा मानसून आने के पहले करना होगा ताकि हम उनकी ब्रीडिंग को रोक पाए और अपनी खरीफ की फसलों को भी।
2020 में आई इस नई मुसीबत के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you.